नमस्कार दोस्तों इस विडियो में विंड मिल अर्थात पवन चक्की का वर्किंग मॉडल बनाना सीखेंगे पवन चक्कियों का इस्तमाल सदियों से होता आया है लेकिन विजली पैदा करने के लिए इसका विकास 1990 के आसपास हुआ पवन चक्की कई तरह की होती है लेकिन जो सबसे अधिक प्रसलित है उनमें एक विसाल खम्मे के उपरी भाग पर एक सिलेंडर लगा होता है जिसके मुँपर 20-30 फूट लंबे और 3-4 फूट चोड़े पंखे लगे राते हैं जब हवा चलती है तो ये पंखे गूमने लगते हैं इससे पैदा होई उर्जा को जनरेटर द्वारा बिजली में परिवर्थित किया जाता है हमारे वाई मंडल में इतनी पवन उर्जा है जो दुनिया की बरतमान बिजली खपत से 5 गुना अधिक बिजली पैदा कर सकती है सन 2008 में दुनिया की कुल बिजली खपत का 1.5 प्रतिसत उर्जा पवन उर्जा से पैदा किया गया लेकिन इस दिशा में तेजी से प्रगती हो रही है और बड़े इस तरफर बिंड फार्म बनाय जा रहा है ऐसे काम करती है पवंचक की आए देख लेते हैं इस कुरू से मोटर को अच्छी तरह से टाइट कर लीजिएगा इस दिशा में तो अच्छी तरह से प्रगती है मोटर से के वायर को आपस में कनेक्ट करेंगे अब हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट में लगे हुए पंक्खे को घुमाने पर प्रोजेक्ट में लगा हुए LED बल्ब जलने लगता है हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूरब